Hello everyone, welcome once again in my YouTube channel in AK career academy. तो देखिए, अभी हम लोग क्लास नाइन्थ के हिस्ट्री को पढ़ रहे हैं और इसमें थर्ड चैप्टर का लास्ट क्लास है। हम लोगों ने पिछले वीडियोज में देख चुके हैं फ्रांसीसी क्रांति के कौन-कौन से कारण थे और फिर फ्रांसीसी क्रांति के दौरान कौन-कौन सी घटनाएँ घटित हुई। और आज के क्लास में हम जानेंगे फ्रांसीसी क्रांति के परिणाम यानी इफेक्ट्स ऑफ इसके क्या-क्या रिजल्ट हुए फ्रांसीसी क्रांति के, इसको जानना है। तो सबसे पहले हम देखेंगे फ्रांसीसी क्रांति का फ्रांस पर क्या प्रभाव पड़ा। तो देखिए सिस्टमैटिक समझते हैं, आठ नौ इफेक्ट को देखेंगे। सबसे पहले पहली इफेक्ट तो ये पड़ा कि पुरातन व्यवस्था का अंत हो गया। आपको पता है कि फ्रांस में राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था था और यहाँ पे राजा के द्वारा शासन चलाने का काम होता था और क्रांति के समय वहां का शासक लुई सोलहवां था और राजा जो है सामान्यतः यहाँ निरंकुश भी निरंकुश ही होते थे। और राजतंत्र में हमें पता ही है कि एक राजा के हटने के बाद उसी के वंश के किसी व्यक्ति को राजा बनाया जाता है, चाहे वो योग्य हो या नहीं हो, यानी अयोग्य व्यक्ति भी देश का राजा बन सकता था। इसलिए फ्रांसीसी क्रांति के बाद जो है वहां पुरातन व्यवस्था का अंत हो गया, यानी जो राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था था इसका अंत हो गया। और फिर फ्रांस में जो है सभी लोगों को, सभी जनता को एक समान नजर से देखने के लिए समानता एवं बंधुत्व के सिद्धांत को कायम किया गया, अपनाया गया। फिर देखिए नेक्स्ट इफेक्ट जो है ये है धर्मनिरपेक्ष राज्य जो है फ्रांस को घोषित किया गया। और इसके अंतर्गत इसका मतलब क्या है, तो देखिए धर्मनिरपेक्ष राज्य का मतलब है कि फ्रांस जो है ये पूरी तरीके से धर्मनिरपेक्ष बन गया, यानी अब यहाँ किसी एक धर्म की प्राथमिकता नहीं होगी, बल्कि फ्रांस की नागरिक जिस धर्म को चाहे उस धर्म का पालन कर सकती है, उस धर्म का प्रचार प्रसार कर सकती है, उस, उस धर्म के रीति रिवाजों को अपना सकती है। यानी फ्रांस को धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया। लेकिन उससे पहले हमें पता था, पता है कि फ्रांस में जो राजधर्म था कैथोलिक हुआ करता था और प्रोटेस्टेंटों को कठोर सजा राजा के द्वारा दिया जाता था। लेकिन बाद में फ्रांसीसी क्रांति के फलस्वरूप जो है फ्रांस को धर्मनिरपेक्ष राज्य घोषित किया गया। अब देखिए तीसरा परिवर्तन, फ्रांस में राजतंत्रात्मक व्यवस्था जिथो जो थी इसको तो आ, समाप्त कर दिया गया और इसको समाप्त करके फ्रांस में जनतंत्र की स्थापना हुआ। जनतंत्र का मतलब इसको हम लोकतंत्र भी कह सकते हैं, इसको हम प्रजातंत्र भी कह सकते हैं, इसी को इंग्लिश में बोला जाता है डेमोक्रेसी। यानी डेमोक्रेसी जो आ, शासन प्रणाली है इसका स्थापना किया गया फ्रांस में, जिसमें जनता को, जनता को ही सारे अधिकार प्रदान प्राप्त होते हैं और जनता अपने में से ही किसी एक व्यक्ति को अपने वोट के आधार पे, अपने मत के आधार पर उन्हें चुनती है और वही प्रतिनिधि जो जनता द्वारा चुन के जाते हैं वही देश में शासन चलाने का काम करते हैं। तो जनतंत्र की स्थापना किया गया फ्रांस में। अब देखिए चौथा इफेक्ट, फ्रांस में व्यक्ति की महत्व को बढ़ावा दिया गया। यानी हमें पता है कि फ्रांसीसी क्रांति से पहले अब आ, क्या था कि राजा के द्वारा व्यक्तिगत स्वतंत्रता प्राप्त नहीं था लोगों को। बहुत सारे लोग कहीं भाषण नहीं दे सकते थे, लोग अपने विचारों को प्रकट नहीं कर सकते थे, लोग लिख नहीं सकते थे राजा के विरुद्ध कुछ, या राजा के विरुद्ध प्रदर्शन नहीं कर सकते थे। सरकार की कोई भी गलत नीति होता था सबको सहना पड़ता था। लेकिन और साथ ही साथ हम लोगों ने पढ़ा था कि किसी भी व्यक्ति को बिना मुकदमा चलाए गिरफ्तार कर लिया जाता था, यानी कहीं से भी व्यक्तिगत स्वतंत्रता लोगों को नहीं था। लेकिन फ्रांसीसी क्रांति के बाद व्यक्ति के महत्व को पहचाना गया और व्यक्ति के महत्व को बढ़ावा दिया गया और इसके फलस्वरूप अब सभी व्यक्ति को भाषण देने का, अपना विचार अभिव्यक्त करने का, या फिर अब किसी भी व्यक्ति को बिना मतलब मुकदमा चलाए हुए गिरफ्तार नहीं किया जा सकता था, ये सारे परिवर्तन देखने को मिला। अब देखिए नेक्स्ट सुधार हुआ समाजवाद का प्रारंभ। जनरली जब राजतंत्रात्मक शासन व्यवस्था था फ्रांस में, फ्रांस जो है पूंजीवाद को बढ़ावा देता था। अब देखिए राजा जो है कुछ पूंजीपतियों को अपने साथ रखता था और पूंजीपतियों के द्वारा ही सारे प्रोडक्शन के काम किए जाते थे, बल्कि सरकार का कोई अपना फैक्ट्रीज वगैरह या इंडस्ट्रीज वगैरह नहीं होते थे, जिसके चलते उस व्यवस्था में पूंजीवाद को अधिक मतलब बढ़ावा मिलता था। लेकिन बाद में जब लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था यहाँ अपनाया गया तब समाजवाद पर बल दिया गया, और समाजवाद पर बल देने का मतलब क्या हुआ कि यहाँ अब उत्पादन के जो भी साधन होते थे उस पे निजी व्यक्ति का तो अधिकार रहेगा ही, बट समाजवाद का प्रारंभ करने का मतलब कि अब प्रोडक्शन करने का काम देश की सरकार भी करेगी और प्रोडक्शन समाजवाद को बढ़ावा मिला, यानी प्रोडक्शन करने का काम मैक्सिमम अब देश की सरकार के हाथों में होगा, यानी देश की सरकार ही उसको संभालेगी। और समाज जैसे पूंजीवाद में क्या होता था कि पूंजीवाद में जो प्रोडक्शन होता था उस उत्पाद का, उस प्रोडक्ट का यूज जो है पूंजीपति अपने निजी स्वार्थ में करते थे, लेकिन समाजवादी व्यवस्था में जो है प्रोडक्शन जो होता है, प्रोडक्ट का इस्तेमाल सरकार जो है जनता के हित में करती है। अब देखिए छठा इफेक्ट क्या पड़ा, व्यापार और वाणिज्य पर प्रभाव। तो आपको बताएं जब लुई सोलहवां का शासन था राजतंत्रात्मक, उस समय व्यापार पे बहुत सारे प्रतिबंध लगा था, बहुत सारा रेस्ट्रिक्शन था व्यापार पर, बहुत सारा शुल्क, बहुत सारा टैक्स वगैरह था। लेकिन क्रांति के बाद जो है व्यापार पे लगे इन सारे प्रतिबंधों को, सारे रिस्ट्रिक्शंस को दूर करने का कोशिश किया गया, जिससे फ्रांस में व्यापार और वाणिज्य में भी काफी वृद्धि हुआ और ये भी फ्रांस के लिए काफी उपयोगी सिद्ध हुआ। साथ ही साथ दास प्रथा का भी उन्मूलन हुआ। जैसे पहले फ्रांस में, पहले विश्व यूरोप महादेश में जनरली एक प्रचलन था, काफी ये प्रथा बहुत ही ज्यादा प्रचलित हो गई थी कि ये जो जैसे इंग्लैंड होता था या फिर बहुत से जो डेवलप कंट्री होते थे यूरोप महादेश के, ये अपने उपनिवेश देशों से अपने उपनिवेश देशों से श्रमिकों को, मजदूरों को खरीदते थे और उन्हें खरीद कर आ, मतलब एक बाजार होता था जहां उनकी खरीद बिक्री की जाती थी। सामान्यतः पुर्तगाल का जो राजधानी था लिस्बन, ये दास व्यापार का बहुत बड़ा केंद्र था और फिर इन्हें दूसरे देशों में ले जाकर और इनसे काफ़ी मेहनत करवाया जाता था। तो ये काफ़ी खराब चीज़ था लोगों की खरीद बिक्री करना, तो इसलिए इसको समाप्त करना आवश्यक था। और फ्रांसीसी क्रांति के बाद सत्रह सौ चौरानवे ईस्वी में फ्रांस की जो सरकार थी उसने दास मुक्ति कानून पारित किया और इसके सहायता से दास प्रथा को अंत करने का कोशिश किया, लेकिन पूर्णतः दास प्रथा का अंत नहीं हो पाया। और बाद में 1848 ईस्वी में फ्रांसीसियों के द्वारा दास प्रथा का दास प्रथा का जो है अंतिम रूप से उन्मूलन किया गया, यानी पूर्णतः समाप्त कर दिया गया। अब इसके बाद हम आपको समझाएं कि ये जो है नेक्स्ट इफेक्ट क्या पड़ा, तो देखिए सरकार पर शिक्षा का उत्तरदायित्व आया। यानी इसके पहले राजा जो है एजुकेशन पे उतना केयर नहीं करता था, लेकिन फ्रांसीसी क्रांति के बाद सरकार जो है एजुकेशन को, सरकार शिक्षा को अपना रिस्पॉन्सिबिलिटी समझी, अपना जिम्मेदारी समझी और आ, मतलब फ्रांस के छात्रों के शिक्षा पे विशेष बल दिया ताकि उसकी शिक्षा, उनकी शिक्षा जो है उसमें काफ़ी सुधार आए। और इसका आ, मतलब इफेक्ट देखने को मिला कि तरह तरह की स्कूल कॉलेजेस वगैरह स्थापित हुए फ्रांस में। और मतलब फ्रांसीसी क्रांति के कुछ ही समय बाद वहाँ पे पेरिस विश्वविद्यालय भी स्थापित हुआ, जो काफ़ी प्रचलित है, पेरिस विश्वविद्यालय यानी पेरिस यूनिवर्सिटी का स्थापना किया गया। तो शिक्षा के क्षेत्र में बहुत सारे सरकार के द्वारा अच्छे कदम उठाए गए। अब देखिए महिला आंदोलन भी फ्रांस में फ्रांसीसी क्रांति के बाद फ्रांस में महिलाएं अपना अधिकार प्राप्त करने के लिए अपना आंदोलन जारी रखी। रियल मायने में जब फ्रांस को स्वतंत्र, फ्रांस में लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था स्थापित हुआ था, राजा की सत्ता को समाप्त किया गया, तो फिर हम लोगों ने पढ़ा था कि रॉबस्पियर जो थे इन्होंने बताया कि 21 वर्ष से अधिक उम्र वाले सभी व्यक्ति को मत देने का अधिकार दिया गया और उसमें जैसे अमेरिका की, अमेरिका के बारे में हम आपको बताए थे कि वहाँ संपत्ति को आधार माना गया था कि जिसके पास अधिक संपत्ति है वो वोट दे सकता है, लेकिन फ्रांस में ऐसी बात नहीं थी। सभी व्यक्ति चाहे संपत्ति उसके पास हो या नहीं हो, वोट देने का अधिकार दिया गया, लेकिन केवल पुरुषों को, महिलाओं को ये राजनीतिक अधिकार प्राप्त नहीं था। इसलिए महिलाओं ने अपने राजनीतिक अधिकार को प्राप्त करने के लिए फ्रांसीसी क्रांति के बाद भी अपना आंदोलन जारी रखी, अपना मूवमेंट जारी रखी और इसका इफेक्ट देखने को मिला कि 1946 ईस्वी में महिलाओं को भी पुरुषों के भांति मताधिकार मिल गया, मताधिकार प्रदान किया गया और मतलब काफी वर्षों के बाद जो है महिलाओं को फ्रांस में मताधिकार मिला और तब तक ही अपना आंदोलन जारी रखे थे। तो ये सारे फ्रांसीसी क्रांति के परिणाम थे। अब यहाँ एक और चीज समझना है, फ्रांसीसी क्रांति के कुछ अन्य देशों पे भी इफेक्ट पड़ा था। अब देखिए, जब किसी देश में कोई बड़ी घटना होती है तो केवल उसी देश को मतलब प्रभावित नहीं करता है, बल्कि विश्व के कुछ अन्य देशों को भी वो मतलब उस, उसका इफेक्ट उस पर पड़ता है। तो विश्व के कुछ अन्य देशों को भी ये किस प्रकार प्रभावित किया, आइए उसको भी समझते हैं। अब देखिए, फ्रांसीसी क्रांति का कुछ अन्य देशों पे प्रभाव पड़ा और जनरली चार देशों पे हम समझेंगे कि कुछ महत्वपूर्ण इफेक्ट पड़ा था। तो देखिए, फ्रांसीसी क्रांति का सबसे पहले इटली पे प्रभाव पड़ा और इटली पर क्या प्रभाव पड़ा और इटली कैसे प्रभावित हो, तो आपको बताएं हम कि इटली जो था ये वो, आ, मतलब अठारह सौ इकहत्तर ईस्वी से पहले की बात हम बता रहे हैं, इटली बहुत से छोटे-छोटे राज्यों में विभक्त था। और यहां अगर समझा जाए तो इन सारे छोटे-छोटे राज्यों पे अलग-अलग देशों का, जैसे मान लीजिए कि आ, कोई इटली कंट्री जो है उसको बहुत सारे छोटे-छोटे खंडों में विभाजित कर दिया गया और उसके कुछ टुकड़ों पे ऑस्ट्रिया का आक्रमण हो गया, कुछ टुकड़े पे फ्रांस आक्रमण कर लिया था, कुछ टुकड़ों पे मतलब अलग-अलग डेनमार्क या कुछ बहुत सारे कंट्रीज थे। तो इटली बहुत सारे भागों में बटा हुआ था और उनके अलग-अलग भागों पे अलग-अलग देशों का कब्जा था, आक्रमण था। तो इटली के लिए आवश्यक ये था कि इन सारे देशों जिनका कब्जा था, जिन देशों का, उन देशों को पराजित करके और फिर अपने सारे राज्यों को एक करे, सारे राज्यों को आपस में जोड़े और जोड़ के उसे इटली गणराज्य के नाम से एक स्वतंत्र देश घोषित करे। तो यानी इटली का एकीकरण किया जाना आवश्यक था। और, और फिर ये जो फ्रांसीसी क्रांति हुआ सत्रह सौ नवासी ईस्वी का, ये काफी सफल क्रांति रहा जिससे इटली काफी प्रभावित हुआ और इस सफल क्रांति से सीख लेकर और इटली के लोगों में भी राष्ट्रीयता का भावना प्रबल हुआ और ये लोग उन सारे देशों के खिलाफ आंदोलन करना, युद्ध करना स्टार्ट किया और धीरे-धीरे ये अपने, ये अपने एकीकरण की ओर जो है अग्रसर हुए। अब यहाँ देखा जाए तो ठीक वही समस्या था जर्मनी के साथ, यानी जर्मनी की भी अगर बात किया जाए तो जर्मनी भी काफी जर्मनी तो पूछिए मतलब लगभग 300 छोटे बड़े राज्यों में बटा हुआ था और यहाँ अलग-अलग देशों का इस पे भी कब्जा था। तो जर्मनी के लिए भी सेम चीज आवश्यक था कि उन सारे देशों को पराजित करके और सभी राज्यों का एकीकरण किया जाए और फिर इसे स्वतंत्र राष्ट्र घोषित किया जाए। और इसके लिए इसको भी फ्रांसीसी क्रांति से काफी सीख मिला। और जब जर्मनी के लोगों में राष्ट्रीयता की भावना प्रबल हुआ तो फिर आ, ये लोग भी एकीकरण की मार्ग की ओर अग्रसर हुए। अब देखिए, जरूरी ये नहीं है कि इन लोग के अंदर राष्ट्रीयता की भावना प्रबल करने में केवल फ्रांसीसी क्रांति का योगदान है, और भी बहुत सारे कारक थे जिसका, जिसके चलते फ्रांसी मतलब इन सारे देशों के लोगों में राष्ट्रवाद की भावना प्रबल हुआ। जैसे उस समय नेपोलियन बोनापार्ट काफी प्रचलित थे, जिन्होंने जगह-जगह पे अभियान चलाकर इन लोगों में राष्ट्रीयता की भावना प्रबल करने की कोशिश किए थे। अब अगर बात करें हम पोलैंड की, तो पोलैंड भी आ, मतलब स्वतंत्र नहीं था और पोलैंड की भी स्वतंत्रता आवश्यक था और फ्रांसीसी क्रांति से इसे भी काफ़ी सीख मिला, इसके अंदर भी राष्ट्रीयता का प्रसार हुआ और फिर पोलैंड भी अपने स्वतंत्रता संग्राम की ओर अग्रसर हुआ और ये भी अपने आप को स्वतंत्र करने में सफल रहा। फिर इसके बाद उस समय हमें पता भी है कि सत्रह सौ नवासी में क्रांति हुआ था और उस समय भारत भी अंग्रेजों का उपनिवेश था और फिर भारतीयों के अंदर भी फ्रांसीसी क्रांति के फलस्वरूप काफी राष्ट्रीयता की भावना आई। और फिर फ्रांसीसी, जैसे बहुत सारे फ्रांसीसी विचारक थे ना, हम लोगों ने पढ़ा था मॉन्टेस्क्यू, रूसो, वाल्टेयर, ऐसे बहुत से फ्रांसीसी विचारक थे जिनके जो विचार थे, उनके आइडियाज कुछ भारतीय व्यक्ति को काफी उद्वेलित, भारतीय व्यक्तियों को काफी मतलब सीख दे रहा था। तो फ्रांस के मतलब कुछ बुद्धिजीवियों, बुद्धिजीवियों का भी भारत पे काफी इफेक्ट था। तो इस प्रकार देखें तो कुछ देश, विश्व के कुछ अन्य देशों पर भी फ्रांसीसी क्रांति का ये महत्वपूर्ण प्रभाव पड़ा है। तो आज के क्लास में, आज के वीडियो में हम इतना ही रहने देंगे, जिसमें हम लोग समझे फ्रांसीसी क्रांति का इफेक्ट क्या पड़ा और ये चैप्टर फिनिश हो गया। अब इसके बाद नेक्स्ट क्लास में काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर हम लोग स्टार्ट करेंगे, विश्व युद्धों का इतिहास, जिसमें जानना है first world war, second world war के कारण के बारे में, क्या कारण थे, कैसे हुआ, किन देशों के बीच हुआ, ये सारे चीज़ को हम लोग समझेंगे।